किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Dhan Ki Kheti के बारे में। धान की फसल लगभग गबोट अवस्था में आने वाली है और धान की गबोट अवस्था में किसान भाई सबसे बड़ी गलती करते हैं सही खाद का प्रयोग। किसान भाइयों, वैसे तो धान में अधिकतर किसान भाई खादों का प्रयोग रोपाई से लेकर जब कल्ले निकलते हैं बीस पच्चीस या तीस दिन के आसपास उस समय पर कर लेते हैं, लेकिन धान की गबोट अवस्था जब धान चालीस पचास दिन के आसपास हो जाता है, इस समय पर धान की गबोट अवस्था शुरू हो जाती है। इस समय भी पौधे को पोषण की आवश्यकता होती है, लेकिन किसान भाई कंफ्यूज होते हैं कि इस समय पर किसान भाई कौन सा खाद डाले, क्योंकि बहुत से किसान भाई स्प्रे के माध्यम से खादों का प्रयोग करते हैं तो कुछ किसान दानेदार खादों का प्रयोग भी करते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि धान की गबोट अवस्था में किस खाद का प्रयोग हमें करना चाहिए जिससे हमें फ़ायदा मिले और धान की बालियां लंबी मोटी बने और उत्पादन में बढ़ोतरी हो। वीडियो को आखिर तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक शेयर भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, Dhan Ki Kheti के बारे में बात करें तो धान की गबोट अवस्था फसल की सबसे ज़रूरी अवस्था होती है, क्योंकि गबोट अवस्था में बालियां पौधे के तने के अंदर बनना शुरू हो जाती है। बालियों को लंबा और मोटा करने के लिए किसान भाई धान की गबोट अवस्था में एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करें, जिसमें मुख्य रूप से बावन प्रतिशत फास्फोरस और चौंतीस प्रतिशत पोटास पाया जाता है। फास्फोरस का काम होता है पौधे के तने को मजबूती देना, तनों को तने का आकार बढ़ाना। साथ ही पोटास एक प्रकार से बालियों की लंबाई में बढ़ोतरी करता है, बालियों में दानों का भराव भी अच्छे से हो पाता है। इसलिए जब भी धान की फसल गबोट अवस्था में आते हैं तो आप बिना किसी देरी के ही एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं, जिसमें फास्फोरस और पोटास पौधे को मिलते हैं। स्प्रे के माध्यम से इसका प्रयोग किया जाता है, जिस कारण इसका रिजल्ट हमें तुरंत मिलना शुरू हो जाता है। इन दो पोषक तत्वों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर किसान भाई धान की गबोट अवस्था में ये दो चीज़ें डालेंगे तो उन्हें फ़ायदा मिलेगा और धान का उत्पादन भी अधिक निकलेगा। किसान भाइयों, धान की पैदावार को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, धान में बालियों को लंबा और मोटा करना चाहते हैं तो धान की गबोट अवस्था में आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो एक एकड़ में एक के जी एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग आपको करना चाहिए। किसान भाइयों, धान की गबोट अवस्था में आप किस खाद का प्रयोग करते हैं, कैसा रिजल्ट आपको मिलता है, कमेंट करके अवश्य बताइए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्द नए वीडियो में।